प्रोनेसिस इंवेस्टर अकैडमी के इस ब्राइंड न्यू वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है स्टॉक मार्केट आज भी बुरी तरह से गिरा है जादा तर इंडाइस बुरी तरह से गिरे हुए है सेक्टर्स और थीम सभी जगा बलड बात है ज्यादा तर स्टॉक भी गिरे हुए है तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज का ये जो गिरावट है ये किस कारान आया है और क्या इसी तरह का गिरावट फ्यूचर में और आ सकता है और फ्यूचर में हम स्टॉक मार्केट से किस तरह का performance expect कर सकते हैं यहाँ पर आप आज का stock market का performance देख सकते हैं तो जब हम ये वीडियो record कर रहे हैं तब तक तो सभी कुछ गिरा हुआ है यहाँ पे देखें, Nifty, 50, Sensex, Mid Cap, Small Cap, Micro Cap, खासकर Small Cap, Micro Cap में तो और भी ज़्यादा गिरावट है, तो across selling, ऐसा नहीं कि Large Cap कोई कम गिरें, वो भी बहुँ ज़्यादा गिरावट है, तो complete blood बात इसे आप बोल सकते हैं, और इसके अलावा अगर आप Large Cap क्यों कर रहा है, तो again, Banking भी गिरा हुआ है, IT भी गिरा हुआ है, sector wise, और दोनों के जो Major Stocks हैं, लग सबसे ज़्यादा वेटेज, देखें, तो HDFC Bank भी गिरा हुआ है, Reliance तो बहुत ज़्यादा गिरा है, इसे बैंक भी गिरा है, और sector wise भी अगर देखें, तो complete bloodbath है आज आज, मतलब ज़्यादा अगर देखें, तो reality बहुत गिरा है, metal गिरा है, central PSUs बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है, oil and gas, infra, commodities, इसे बोल सकते हैं, comprehensive selling, मतलब almost सभी कोई ऐसा लग रहा है, कि आज बेचने के mood में हैं, इसलिए ज़्यादा तर down है, कुछ ही stocks आपको मिलेंगे, जो कि positive है, even आज, वारी energies भी ना, सुबह अगर देखते तो 4% के आसपास down हो गया था, बट हाँ, बाद में थोड़ा recover हुआ भी तो थोड़ा positive आसपास है, देखते हैं कहाँ पर close होता है, देखें सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा, कि पूरे October मन्थ में ही, ठीक है, market का performance अच्छा नहीं रहा है, large cap, mid cap, small cap, सब ही कुछ गिरें हैं, तो देखें गिरने का reason क्या है, तो गिरने के reason अलड़ी हम कई बार discuss कर चुके हैं, एक बार फिर से मैं repeat कर दे रहा हूँ आपके लिए, कि फिलाल कौन-कौन से reasons हैं, जिसके कारण market up या down हो सकता है, आने वाले समय में भी, तो देखें सबसे बड़ा reason जो कि मैंने आपको हमेशा बताया है, कि Indian markets का valuations अभी भी ज़्यादा है, large cap, slightly overvalued है, mid cap और small cap, ज़्यादा overvalued है, तो जब भी market ज़्यादा overvalued होते हैं, तो उन्हें गिरने का बहाना चाही होता है, उफकोर्स वो बहाना क्या-क्या हम discuss करेंगे, देखें, Indian stock market में यही हो रहा है, देखें, अगर Indian stock markets का valuations ठीक होता, ठीक है, तो यह बिल्कुल सही बात है, कि market up-down होता है, तो market कभी नीचे गिरता, फिर recover कर लेता, लेकिन market, Indian market का valuations ज़्यादा है, इसी लिए market लागातार गिर रहा है, पूरा October almost हम गिरे हैं, नॉवंबर भी देखिए, तो गिर रहा है, अल्दो दिपावली के समय अट लिस्ट, थोड़ा positivity आया था, दिवाली के दिन market उपर गया, उसके बाद महुरा ट्रेडिंग में तो market का प्रफोंस बहुत अच्छा था, और फिर से आज से गिरना स्टार्ट कर दिया, तो देखें, गिरने के reasons क्या हैं, तो एक तो सबसे बड़ा जो reason है, कई बार discuss कर चुके, FIIs का selling, last month 1 lakh करोर से भी ज़्यादा का almost sell हुआ है, FIIs का, क्यों selling हुआ? तो of course, valuations ज़्यादा है, तो FIIs में निकलना चाह रहा है, इंडियन स्टॉक मार्केट से, शुरू में तो चाइना का performance बहुत अच्छा आया था, कुछी दिनों में 27-28% का return, तो शुरू में तो ऐसा लगा कि साइच चाइना जा रहा है, पैसा लेकिन उसके बाद Chinese market का, फिर हंग कोंग मार्केट का performance देंगे, कोई खास रहा नहीं है, तो यह पैसा कहां जा रहा है, तो यह पैसा mostly ऐसा लग रहा है कि यूएस में जा रहा है, देखे मार्केट में जब भी वर्ल्ड में कहीं कुछ प्रॉब्लम लगे, या फिर uncertainty होना, तो पैसा जातार यूएस में ही जाता है, या फिर उनके बॉंड में जाएगा, ठीक है, तो इसलिए देख रहा होंगा न, वहां का currency जो है यूएस डॉलर्स, पहले तो लग रहा था कि वीक होगा, वीक हुआ भी था, लिकिन अब फिर से थोड़ा, स्ट्रेंथ आया, क्योंकि पैसा जा रहा है यूएस में, तो देखिया, फिर इसका concern एक तो इंडियन मार्केट को लेकर, अफकोर्स है कि भाई, यहां वैलुएशन ज़्यादा है, तो वैलुएशन ज़्यादा है, तो एकलिस नियर फ्यूचर में, आप बहुत अच्छे returns expect नहीं कर सकते हैं, उसके बाद गिरने का महाना क्या मिला, तो यूएस में elections है, थोड़ा सा tension में है सभी कोई, खासकर FIIs, मतलब, यहां बोल सकते हैं इंडिया को तो क्या लेना देना, लेकिन इंडिया पर फर्क पड़ता है, इंडिया के जो investors हैं, उन पर भी थोड़ा से इसका फर्क पड़ता है, बढ़ हां, mostly FIIs पर ज़्यादा फर्क पड़ता है, तो इसलिए, ना, 5th को ही, वहां elections है, मतलब, कल Tuesday है, तो कल ही elections है वहां पर, और result वहां तुरंट आ जाता है, लेकिन हाँ, recent times में, US में जिस तरह का elections होता है, और बाद में जिस तरह का problem आता है, कोई भी candidate नहीं मानता है, कि मैं हार गया, फिर वो Supreme Court जाते हैं, वहां पर recounting होता है, यह सब मतलब, इंडिया में कैसे, politics सभी जगा एक ही तरह का है, तो वहां भी इस तरह का problem होता है, तो अगर यह close fight रहा, तो इस तरह का फिर से वहां problem आएगा, थोड़ा time लगेगा, final result आने में, और एनिया और जो president बनेगा भी न, वह Jan Fabs से उसका decision making start होगा, इमीडियेटली उससे फर्क नहीं पढ़ने जा रहा है, बट हां, market आपको पता है, short term में sentiment का game है, तो भाई sentiment है, इसे लिए market पे उसका pressure बना हुआ है, although near future में उससे कोई फर्क तो पढ़ेगा न, president तो वह next year से ही कुछ फैसला लेगा, इसाने की immediately आकर कुछ कर देगा वो, तो market ऐसा ही काम करता है, तो वो बहुत बड़ा issue है, उसका rate cut कितना आता है, वो 6th और 7th November को है, तो election के बाद जस्ट वो है, तो वहाँ देखना होगा, पहले लग रहा था कि साय ज्यादा rate cut हो, लेकिन अभी जिस तरह का data आ रहा है US से, ठीक ठाक data आ रहा है, मतलब कि economy ठीक ठाक हालात में है, तो ऐसा नहीं लगता है कोई बड़ा rate cut होगा, ज्यादा ज्यादा वही 25 basis points का rate cut November में होगा, और फिर December में भी अभी तक ऐसा लगता है कि 25 basis points का rate cut वहाँ पे होगा, तो rate cut तो यह नहीं हो, देखे, positive होता है, पहले भी हमने इस बारे में discuss किया, तो वह तो कोई negative है नहीं, हाँ, अगर कोई 50 basis point मान कर चल रहा था, वहाँ पे उसे थोड़ा negativity आप देख सकते हैं, लिकिना 25 तो लगता है कि rate cut होगा, और उसके अलावा भी बहुत सारे reasons हैं, like Q2 earnings, कई बार हम discuss कर रहा है ना, मतलब second quarter का जो results आया है, companies का profits, या फिर sales, जो भी देखे आप, mostly तो profit ही देखते हैं, तो कोई खास अच्छा नहीं रहा है, जादा तर companies का performance अच्छा नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है कि बिलकुली खराब है, कुछ companies का performance अच्छा भी आया है, और उनके stock prices तेजी से उपर गया है, लेकिन हाँ, जादा तर खास कर जो large cap space में देखेंगे ना, तो performance अच्छा नहीं रहा है, और इसलिए इस पूरे साल का financial year, ठीक है, financial year means April to March, तो ऐसा लगता है कि earning growth जो है, nifty की companies की, जो large cap companies है, nifty में, उनका 10% भी अगर आ जाए, तो बड़ी बात होगी, earning growth, profit growth, पूरे financial year का मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो quarter है ना, second quarter, ये पूरा लेकर बैठ जाएग mostly, तो उसके कारण जो overall financial year का earning growth है, वो भी साथ कम आए, तो अगर 10% से उपर हो जाए, तो बहुत बड़ी बात है, बड़ अभी तक लगता है, कि 10% के आसपास ये उससे थोड़ा कम ही होकर आएगा, तो वो भी एक बड़ा pressure डलता है market पे, क्यों medium to long term तो company का performance है, आपका economic कै कर रहा है, companies का performance कैसा चला, उसके आधार पर ही तो stock market move करता है, short term में तो sentiment है, US में क्या हो गया, चाइना में क्या हो गया, इंडिया में क्या हो गया, मतलब बिना economics के कुछ दूसरा matter भी, politics कुछ हो गया, तो उससे भी फर्क पड़ जाता है, geopolitical क्या हो रहा है, तो उससे भी medium to long term तो country है, अपका country कैसा कर रहा है, companies का performance कैसा कर रहा है, इसलिए मैं बोलता हूँ, no, short term तो pure luck है, भगवान के करीपा हो तो बहुत अच्छा रिटार, नहीं तो आपका principal amount में कम हो जाएगा, और medium to long term, of course, वहाँ पे performance depend करता है, तो यहाँ पे इसके अलावा, rising oil prices, no, oil prices प मैं बात बोल रहा हूँ, per barrel, US dollars, तो यह 74, 75 था उसके बाद, फिर 71, 72 के आस पास आ गया, उसके फिर से 74 क्रॉस कर गया, क्यों क्रॉस कर गया है, एक तो geopolitical tensions आपको पता है, अब इरान फिर से बोल रहा है कि मैं attack करूँगा इसराइल पे, और यह जो भी attack हो रहा है, मतलब first attack से जो second attack था, वो कहीं ज्यादा severe था, अब यह जब third attack होगा, तो माना जा रहा है, यह second से भी ज्यादा severe होगा, उसी तरह से जब इसराइल counter attack करेगा उसके बाद, तो वो और भी ज्यादा severe होगा, तो यह पता निक कब रुकेगा, तो let's see, वो भी एक unnecessary headache है, जो कि पूरे world को परिसान किये हुए है, इन दोनों का जो चल रहा है, तो यह भी एक देखना होगा कि आगे क्या होता है, अगर ज्यादा escalate होता है, तो again oil prices का rate बढ़ेगा, तो Indian economy के लिए अच्छा नहीं, इसके अलावा, OPEC Plus पहले बोल रहा था न, December तक वो अपना production बढ़ाएगा, जिसक ने oil का production थोड़ा बढ़ा दिया है, जिसके कारण oil के prices already soft हो चुके हैं, तो अभी एक महिने के बाद हम बढ़ाएगे अपना production, तो उसके कारण भी oil पर थोड़ा pressure आया है, अब यहां से जान लेते हैं कि आगे क्या होगा, या फिर हमें as a investor आगे क्या करना चाहिए, तो दे बन सकते हैं, ठीक है, अमीर बनने के लिए आप में कुछ quality होना चाहिए, क्योंकि stock market medium to long term में तो अमीर बनाता है, इसमें तो कहीं कोई doubt नहीं है, short term मैंने already बताया, भगवान की कृपा है, ठीक है, तो अहां उसकी तो बात ही नहीं कर दिए, वो pure luck है, लेकिन medium to long term stock market लोगो को अमीर बनाता है, ठीक है, यह बात तो है, मतलब 5 year, 10 year, 15, 20 year, जितना लंबे समय तक आप बने रहेंगे, तो यही गेम है ना, जो long term तक बना रहेगा, वही अमीर यहां पे बन पाएगा, अपने पैसे को ग्रोग कर पाएगा, जो बीच में भाग जाएगा, of course उसके पैसे नहीं बनेंगे, तो यह basic चीज है, और पहले, in fact कई महीनों से मैं आप लोग को बता रहा हूँ, कि देखे, valuations जादा है, market को गिरने का बहाना चाहिए, जब भी बहाना मिलेगा, यह गिरता रहेगा, और अभी यह गिर भी रहा है, और आने वाले और कुछ समय तक यह और भ लंसम मतलब इतनी जल्दवाज ही क्या है, आप यह तो STP करें, SIP करें तो बहुत अच्छा हो नहीं, तो 3-4 ना, parts में डिवाइड कर दे, पैसे को धीरे-धीरे इन्वेस्ट करें, वो जादा अच्छा है, मैं तो STP में सा बोलता हूँ, systematic transfer fund, अगर कोई mutual fund के लिए जा रहा कुछ और समय आपके लिए बहुत difficult होगा, क्योंकि stock market यहां से और ज्यादा नीचे गिर सकता, लेकिन अगर medium to long term, 5, 10, 15, 20 years, ऐसा थोड़े की market हमें सा गिरता ही रहेगा, वापस नहीं आएगा, बिलकुल यह वापस आएगा, तो mostly कुछ समय का, अब exactly कितना है, बोलना मुस जाएगा ना, तो देखिएगा, फिर से वो जोर सोर से वापस आएगे, large cap, देखिए, मैं आप लोगो हमें सा बता रहा था, large cap का return थोड़ा जादा आना चाहिए, और mid cap, small cap का return थोड़ा कम आना चाहिए, valuations को देखकर मैं बोल रहा था, तो अभी देखिए, large cap बिगे रहे तो आप देखेंगे, कि large cap में अच्छा खासा तेजी आएगा, जब वो आपस आएगे, अपकोस थोड़ा और समय लग सकता है, यह आपस तो आएगे, क्योंकि return तो यही बनेगा, medium to long term, उन्हें भी यह पता है, पर हाँ, valuations के कारण हो भाग रहे है, तो इसलिए मैं बोल र है, and again, फिर सेम बात है, कि medium to long term, सभी कुछ उपर जाएगा, ऐसा नहीं है कि large cap, mid cap, large cap, सिर्फ उपर जाएगा, mid cap, small cap, down होते जाएगा, ऐसा नहीं है, ना, short term की मैं बात बोरो, एक, एक साल तो short term होता है, फिर से cycle reverse होगा, फिर से large cap का performance होड़ा down होगा, mid cap, small cap का performance होड़ा mutual fund, FEDE, वो सब अच्छा है, नहीं हाँ, medium to long term के लिए, तो equity बहुत अच्छा है, provided आप में इतनी हिम्मत हो, कि आप ठीके रहें, ठीके रहने में अफको आपको product देखना होगा, अच्छे quality के product, mutual fund schemes है, diversified schemes, thematic funds, sector fund, factor fund से दूर रहें, अगर market का आपको ज़्यादा idea नहीं ह है, तो कहीं भी invest करें, वो बिल्कुल अलग बात है, idea नहीं है, तो बिल्कुल अलग रहें, सिर्फ diversified funds में जाए, stocks के लिए जा रहा है, तो सिर्फ अच्छे quality के stocks, पूरा पैसा PSU's में अके लिए नहीं डालें, mix up करके रखें, private sector का भी अच्छा खासा exposure जरूर लें, ठीक ह PSU's में करना चाहते हैं, करें, माना नहीं है, लेकिन पूरा का पूरा पैसा वहाँ invest नहीं करें, ठीक है, वहाँ एक limit तक ही करें, अगर करना चाहते हैं तो और private में अच्छा खासा exposure जरूर रखें, stocks की बात में बोलो, और वहाँ भी mix up करके रखें, ठीक है, diversify करके रखें different sectors को रखें, different themes को रखें, तो इस तरह से अगर करेंगे, तो mostly medium to long term में performance अच्छा रहेगा, अब देखेंगे, मैंने already आपको बताया है, कि stock market का performance कहा है, अगर आप medium to long term के लिए जाने तो क्या देखेंगे, आप देखेंगे, मेरा economy कैसा चल रहा है, country का economy कैसा कर रहा है, आन बात है, क्योंकि हम मेरा पैसा लगा हुआ है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो at least पता होने चाहिए, क्यों हो रहा है, वो अलग चीज है, लेकिन इसके basis पर हम decision नहीं लेंगे, कि गिर रहा है, तो मैं पूरा बेच दूँगा, अब उसके बाद जब पूरा stock market zero हो जाएगा, तो मैं investment करूँगा, वो सब दिन कभी नहीं आएगा, ठीक है, तो उसके चकर में ना रहे, तो देखें, अगर आप economy देखें ना, तो कई बार discuss कर चुके है GDP, तो देखें, यहाँ पर आपको decide करना है, कि आप किसका credibility ज्यादा मानेंगे, RBI का, या फिर Indian government का, ठी बोला है कि नहीं भाई, 6.5-7% की आसपास ही होगा, तो आप decide करें, अगर आप RBI के favor में हैं, तो 7.2% और RBI नहीं भाई, बहुत ज्यादा बोल रहा है नहीं होगा, तो फिर Indian government के आप favor में है, Indian government तो कमी बोल रहा है, बट हाँ, देखें, overall जो भी details आ रहे हैं, जतने भी experts ह international agencies है, सभी कुछ मिला जुलाकर, roughly तो बिल्कुल लगता है कि 7% के आसपास, थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है, तो वो कोई major concern नहीं होना चाहिए, बट हाँ, 7% के आसपास आना चाहिए GDP growth rate, जो कि बहुत अच्छा है, यहाँ पे of course यह concern कुछ लोगा था, कि GDP growth rate इतन यह बात बिल्कुल सही कि second quarter थोड़ा डाउन रहे, इसका यह मतलब नहीं नहीं कि सभी कुछ डाउन है, अभी दो quarter और बचे हुए है, ठीक है, इस quarter में अगर आप देखेंगे, ज्यादा तर चीजे बहुत ज्यादा positive चल रही है, बहुत ज्यादा, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज्यादा अभी डिसकस करेंगे, फिल्हाल के इंडियान एकनॉमी को अगर आपको समझना है, तो कोवीट से आपको स्टार्ट करना होगा, देखें कोवीट दो साल बिल्कुल सब कुछ बंद रहा, उसके बाद फिर एकनॉमी खुलना स्टार्ट हुआ, तो 2022-23 में ब जीरे-जीरे खर्च होना ही लगा, तो उसी के कारण 2023-24 में GDP ग्रोफ रेट और ज्यादा बढ़ गया, 8.2% चला गया, ठीक है, तेजी से बढ़ा GDP ग्रोफ रेट, उसके बाद भाई, जो ज्यादा तर पैसा था जीरे-जीरे खतम हुआ, उसके बाद एकनॉमी में थोड़ा slowdown चल रहा है, तो इसलिए इस साल जो GDP ग्रोफ रेट हो तो घटेगा, मतलब पिछले साल तो 8.2% था, तो वहां से घट कर 7.2%, RBI जैसा बोल रहा है, 7.2% के आसपास आएगा, तो और next financial year में ये थोड़ा और घटेगा, 6.5% के आसपास आजाएगा, उसके बाद फिर से ये उपर जाने लगेगा, ठीक, एकनॉमी है, मतलब दुनिया में जातर जो चीज़े है, cyclical होती है, up-down, तो ना, COVID के समय बिलकुल बंद रहा, पैसा थोड़ा जमा हुआ, पेंट-प डिमांड उसके खुला, तो बहुँ जादा पैसा खर्च हुआ, तो ना, country का performance इंप्रूव इंप्रूव हुआ, उसके बाद भाई, पैसा था देर-देर खर्च हुआ, फिर एकनॉमी थोड़ा slow down आ रहा है, तो थोड़ा slow down रहेगा, कुछ समय तक वो फिर से उपर उठेगा, यह चलता रहता है, यह कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, second quarter खास कर थोड़ा ज्यादा कंपनी है ना, टॉप टॉप परफॉर्मर है, लेकिन वहाँ भी आज मैंने स्टेट्मेंट सुना है, मिस्टर राके सर्मा वहाँ के एडी है, एक्जेकुटिव डिरेक्टर, वो बोल रहा है कि भाई अभी तो, मतलब अक्टोबर जो सेल्स हुआ है ना, टू वीलर्स का, ब बजाज आज ओटो देखिए, ऑल अफ़ असदेन खुदी पूरा स्टेट्मेंट उन्होंने चेंज कर लिया, टू वीलर, ट्री वीलर, सभी जगा परफॉर्मेंस आ रहा है, ट्रैक्टर्स, क्यों, क्योंकि रूरल डिमांड वापस आ रहा है, ना, मौनसून अच्छा इसलिए वहाँ कंपनी का परफॉर्मेंस इंप्रूब हो रहा है, इवन फूर वीलर, जिनका परफॉर्मेंस डाउन चल रहा था थोड़ा ना, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, वहाँ पर इंवेंटरी बहुत हो गया था, बिखी नहीं रहा था, इस सीजन में, आटो मोबील का भी दिमांड बहुत होता है, कार हुआ, टू वीलर हुआ, बहुत जादा, और दूसरे प्रोड़क्ट्स, कॉस्मेटिक्स हो गया, ज्वेलरी हो गया, पैरल हो गया, कप्डे, इन सबका दिमांड बहुत आता है, तो नॉम्बर मंथ भी मोसली अच्छा होग उसके दिसंबर आ जाएगा, दिसंबर निव येर का पीरियड आ जाएगा, तो वो भी ठीक ठाक, तो ये क्वाटर और लास्ट क्वाटर तो जनरली जाहतर केसिस में अच्छा ही होता है, तो देखिए ये बात बिल्कुल सेकेंड क्वाटर थोड़ा नाउन हुआ है, लेकि 6.5 तो साइद ना जाए, तो 7 परसेंट के आसपास थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, और मोबाइल फोन्स, टेलिवीजन सेट्स, अक्टूबर का डेटा आप देखिएगा ना, सब कुछ अवेलेबल है, हुज सेल्स और e-commerce प्लेटफॉर्म का अगर आप सेल्स जादा, और यह जो उनका नंबर है ना, 2022 दिवाली पीरियड अगर देखेंगे, तो 69,800 करोर का उन्होंने बेचा था, और 2023 में उन्होंने 81,000 करोर के आसपास बेचा था, इस सीजन में, मतलब यह जो फेस्टिव सीजन है उस समय का, और इस साल यह अलमोस्स 20% बढ़ गया ह वन लैक करोर के आसपास चला गया, 12 बिलियन उस डॉलर का तो, और ज्यादा तरह वो भी बोल रहें कि देखेंगे, नॉन मेट्रो से बहुत अच्छा चल रहा है, टियर टू, टियर थ्री सिटीज या उससे भी नीचे, लगजरी ब्रैंड सॉलिड इन्होंने आपको बताय जादा है, क्योंकि food inflation जादा है, food inflation इंडिया में आपको पता है न, monsoon पे बहुत ज़्यादा फर्क पर जाता है उससे, weather कैसा है हमारा, unfortunately अभी भी monsoon पे हम बहुत ज़्यादा dependent है, agriculture sector में बोल रहा हूं, लेकिन इस बार monsoon भी अच्छा हुआ है, पिछले कुछ सालों से, अल September गड़ हुआ, October गड़ हुआ, लेकिन November जो कि December में इसका inflation data आएगा, वहां से आप देखेंगे कि inflation धीर धीर कम होगा, food inflation भी कम होगा, तो वहां से जो RBI का target है न, 4.5% का, इस financial year का, वहां उसके आस-पास हम पहुँच जाएंगे, तो inflation भी काफिया तक control में है, देखिए, दो महीने तो up-down चलता रहता है, तो कहीं भी होगा, nothing can be done, कि food inflation है न, कभी monsoon मतलब कहीं ज्यादा गर्मी पढ़ गया, कहीं ज्यादा बारिस हो गया, कहीं कम बारिस हो गया, तो इसके कारद थोड़ा बहुत up-down चलता रहता है, but overall हमें देखना है, तो 4.5% और next financial year पर तो 4% के आस-पास भी चला जाएगा, तो inflation में काफी हद तक, कुछ exceptions को अगर छोड़ दे, तो ठीक ठाक है, average inflation figure को अगर हम देखें, और interest rate देखें, interest rate एकनोमी के लिए क्लिए क्लिए क्या आच्छा होता है, interest rate कम होना, तो इंडिया में interest rate, although अभी तो RBI ने cut नहीं किया है, लेकि inflation figure हमारा कितना target है, 4% के आस-पास, तो अगर देखें, तो 4% से कितना interest rate cut होगा, यह मैं बता रहा हूँ, इंडिया में about 1.25 से 1.5% के आस-पास का rate cut हम expect कर सकते हैं, तो वो भी next year थोड़ा होगा, और उसके बाद, अगर एकनोमी ठीक ठाक करेगा, तो next year थोड़ा बहुत हो हमारा 680 billion US dollars के आस-पास है, तो सैथ, पहली बार ऐसा हुआ है, जब हम 11 months का import का पैसा हमारे पास already है, मतलब जो भी monthly हम import करते हैं, तो 11 months का पैसा हमारे पास, कुछ problem आजा है हमारे पास, हमारे country में कुछ problem आजा है, तो वहाँ दिक्कत की बात नहीं, 11 months तक हमारे पास पैसा है कि हम import कर सकते हैं, तो वो बहुत बड़ा positive है, GST को लेकर लोग बहुत परिसान हो रहे थे, तक एक दो महीने के कारण लोग रोना धोना start कर देते हैं, जो कि बहुत surprising है, GST का figure आया है, अब देखे, 9% से उपर गया है, 1.87 lakh crores का, अब तक का यह second highest है, monthly अगर आप देखे तो यह भी concern नहीं होना चाहिए, उससे भी बड़ी बात एक और है ना, मतलब यह जो work demand होता है, अंडरेगा के अंतरगत, NREGS, तो वहाँ पे लगातार 12th month में, 12th month लगातार, मतलब almost 1 year से, जो work demand है, वो कम हो रहा है, इसका मतलब क्या है, कि जो rural economy है, वहाँ up swing हो रहा है, उ rural area में आपका problem है, लेगिन अगर वहाँ पे problem नहीं है, तो इसलिए लोग कम वहाँ पे jobs मांग रहे है, तो वो भी एक बड़ा positive है, तो देखिए, short term hiccups हमेशा होगा, किसी भी economy में होगा, ठीक है, आप कितने भी अच्छे economy हो, थोड़ा बहुत, एक दो महना, एक दो quarter का problem क नहीं भी हो सकता है, उसके कारण परिसान हो जाना कि सब कुछ बरबाद हो जाएगा, खतम हो जाएगा, तो अगर आपको लगता है कि अच्छा होगा, तभी stock market में, अगर आप पूरी तरह से negative है, कि नहीं सब कुछ बरबाद हो जागा, डूब हो जागा, तब तो फिर stock market मे जहां सा हैगा, तो आप इस तरह से देखे, बढ़ हाँ, जो details मैंने अभी share किया, उससे देखकर तो लगता है कि performance ठीक ठाक चल रहा है, आने वाले समय में भी performance ठीक ठाक होगा, बस यहाँ पे quality का ध्यान रखना है, देखिए stocks में अगर अच्छे quality में इंवेस्ट नहीं करे अच्छे returns आने चाहिए, उसी तरह से mutual funds में, quality का ध्यान रखे, diversified बना के रखे, unnecessary अगर आपको market का idea नहीं है, mutual fund का idea नहीं है, तो देखिए market है, बहुत सारे products, उन products में नहीं जाए, thematic funds, sector funds, factor funds, अगर पता है तो बिल्कुल करें, उसमें पता नहीं है, तो उदर नहीं जरूर मेंशन करें, आने वाले वीडियो में मैं ट्राइ करूँगा उन्हें आंसर करने का, वीडियो पसंद आया है, तो जरूर लाइक और सेर करें, और पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, thanks a lot for watching